दोस्तों connection करना बहुत ही simple है आसान है अब देखिए जो starting के तार निकलेते चार कोईल के 8 तार वो हमने अंदर कर दिये हैं ताकि आपको कोई समझने में कटना ही ना हो और यहाँ पर देखिए बाहर है हमारे running के तार तो देखिए हमने जो सबसे पहले कोईल इंस्टोल की थी वसे हमने पहले इंस्टोल की थीक है तो उसके connection हम सबसे last में करेंगे अंतिम में करेंगे थीक है तो यह वाली वो कोईल है जिसके अंदर दो loop है थीक है एक inner तार है एक outer तार है और दो loop है speed के थीक है तो इसको हमें सबसे last में connection देना है ये चीज़ा आप ठान रखें थीक है तो इस से अगली कोईल की तरफ हम बढ़ते हैं इस side थीक है तो यहाँ पे देखिए कोईल में दो तार है running में एक inner है एक outer है तो हमें inner तार को skip कर देना है और outer तार है वो अगली कोईल के outer से जोड़ना है यानिकी one two three ठीक है तो अब इसमें हम थोड़ा sleeve लगा लेते हैं आप अपने हिसाब से sleeve लगा लीजिए जो आपको अच्छा लगे ठीक है दोस्तों और यहाँ पे मैं इसका अच्छे से connection कर देता हूं अच्छे से तार को छील लेना है मैंने तार को अल्रे इसमें skip किया है क्योंकि ये आपको पहले ही पता है लेगिन connection बहुत में तपोने चली में बता रहा हूं और इस पे हमने diagram वीडियो भी share किया हुआ है पहले ही तो diagram वीडियो भी आप देख सकते हैं ठीक है तो यहाँ पे इसको हम चुपा देते हैं ठीक है आप अपने connection हो गया पहली coil का दूसरी के outer से आप दूसरी का inner बचता है ये अगली coil के inner से जुड़ेगा ठीक है वही एक तो तीन एक से तीन में ठीक है तो इसको भी बिल्कुल सिंपल तरीके से हम जोड़ देते हैं दोस्तो वीडियो के अंदर जितनी भी important बाते होती है मैं सब आपको share करता हूँ सब बाते आपको बताता हूँ फिर भी मुझे से कुछ छूट जाता हो तो मुझे commit करके जरूर बताए ठीक है ताकि अगली बार जब मैं वीडियो बनाऊं जो जो मैं गलती करता हूँ कोई भी गलती हो वो मेरे को जरूर बोले ताकि मैं उस गलती को सुदार सकूँ आगे से वीडियो जब भी बनाऊं तो उस गलती को मैं ने करूँ तो मुझे commit करके ये चीज़े जरूर बताया करो ठीक है तो इसका connection इससे हो जाता है ठीक है अब हमारे पास तीसरी क्वाइल का ब इस आउटर तार को हम लास्ट की जिसके अंदर हमने लूप बनाए है वो क्वाइल हमने ठीक है जिस क्वाइल में हमने लूप बनाए है उसमें हमें connect करना है देखे रनिंग की चार क्वाइले होती है स्टार्टिंग की चार क्वाइले होती है स्टार्टिंग में कोई लूप नहीं होता लेकिन एक कोईल के अंदर लूप होता है ये चीज़ा आप ठहां रखिए तो लूप वाली कोईल में हम लास्ट वाली में जोड़ देते हैं उसी तरह से ठीक है एक से तीन में वान टू और थिरी एक से तीन में बिल्कुल सेम तरीके से ठीक है आपको आया कि इसके उपर हमने कनेक्शन डायग्राम की वीडियो सेयर की है जिसमें किलियर है किलियर आपको हो जाएगा पूरी तरह से ठीक है तो यहाँ पर हमने इसको कनेक्ट कर दिया है तो इसको जोड को अंदर के तरफ हम ले लेते हैं जोड बाहर नहीं रहना चाहिए नहीं तो यह टच हो सकता है और मोटर में करणट आ सकता है ठीक है तो यहाँ पे हमारे देखे तीन connection हुए है 1, 2 and 3 और हमारे दो तार यहाँ पे निकला आए हैं running के और plus में दो loop है अब चलते हैं starting connection की और तो starting के 8 तार है ठीक है दोस्तो तो जिस coil जो running की जो पहली coil हमने माना जिस से हमने connection देना start किया उसका ये inner तार जो हमने छोड़ा था उसके साथ starting की एक coil का inner तार जोड़ना है जो उसके नजदीक हो तो यहाँ पे starting की पहली coil इसको मान लेते हैं ठीक है इसमें ये जो पहला तार है जैसे हमने running की में छोड़ा था ठीक है starting को छोड़ के running के साथ जोड़ देंगे ठीक है running का एक तार और starting की पहली coil का एक तार inner तार आपस में इनको जोड़ देंगे और एक common तार हम बनाएंगी जिसमें आप अपने हिसाब से color wise लगा सकते हो जैसे कि common तार में blue लगता है लेकिन आपके पास blue तार ना हो तो कोई भी लगा सकते हो ठीक है मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि color wise है ठीक है बाहर इस color को देखके बाहर connection किये जाते हैं और connection करने में आसानी रहती है जब company connection करती है तो color का color वाले तार का यूज़ करती है लेकिन हम इसमें एक red तार लगाएंगे ठीक है हमारे पास available है नहीं तो ये red तार हम इसमें लगा देंगे बाद में इनकी पैचान हम करेंगे इसमें हम एक गांट मार देंगे तो इससे इसकी पैचान हो जाएगी कि ये comment तार है ठीक है तो अच्छे से इस पे connection देजिए ये में copper winding किया है एलिमूनियम का वही डाइटा सेम है और एक चीज़ और तारों का अच्छे से छीलना है नहीं तो इस पारकिंग हो सकती है current नहीं जाएगा तारों में तो फिर motor नहीं चलेगी ये इस पे soldering भी आप कर सकते हैं और अच्छा रहेगा तो यहाँ पे हमने देखिए comment बनाया है एक तार running और starting का लेके और ये हमने इस पे sleeve चड़ा दिया है अब देखिए पहली coil यही है जिसका हमने एक तार common बनाया है inner तार अब इसका जो outer तार है starting की पहली coil का वो starting की दूसरी coil के outer से जोड़ना है एक से तीन में वही एक दो तीन ठीक है outer से outer जुड ज़़ जाएगा ऐसे जोड़ना है तो इसमें हम पहले एक sleeve का टुकडा लगा लेंगे दोस्तों वीडियो काफी लंबी हो गई है पर अगर मैं छोटी वीडियो बनाऊंगा तो आपको समझने में थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है इसलिए मैं complete वीडियो बनाता हूं और upload करता हूं यहां दोस् connection की वीडियो में ना तो first motion में बनाता हूं first नहीं करता और first करने से होता यह है कि आपको समझ में नहीं आएगा तो इस जोड़ को आप छुपा दीजिए देखिए अब बचता है पहले का outer दूसरी के outer से जुड़ गया अब दूसरी का inner बचता है जो कि तीसरी का inner से जुड़ेगा वही एक से तीन में one two three ठीक है यहां पर सिरे गिनते हैं एक से तीन जो तार जुड़ रहा है वो तीसरे सिरे में जाना चाहिए यहां से जिस सिरे से निकल रहा है उसको नोट के जाएगा one इस से अगला सिरा है कोईल का वो two और अगली कोईल का से उस सिरा होता थरी तो तीसरे में जुड़ना चाहिए एक से तीन इसलिए हम इसे बोलते हैं तो यह चीज आपको ध्यान रखनी है मैं हर वीडियो में बताता हूँ एक से तीन क्या होता है और सारी चीजे और आप लोगों से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए क्योंकि हमारी चैनल पर इसी तरह की वीडियो मिलती है connection, winding और टायग्राम सभी तरह की तो इसको भी हम छुपा देते हैं तो इस तरह से हम इसको छुपा देते है अब देखिए यहा पर हमने दो connection हमने यहा पर बनाय है एक कॉमन में जोड़ा है और अब ये तार है तीसरी कॉयल का जो की आउटर है इसको भी हम एक से तीर में जोड़ देंगे लाश्ट की कॉयल के वान टू थ्री इस तरह से तो कनेक्शन सिंपल है हर मोटर में आप आपको बताते हैं लेकिन यहापे लूप दिये गए है थोड़ा सा आपको थोड़ा सा कठिन लग सकता है लेकिन आपको किलियर समझ में आने वाला है वीडियो को लाश्ट तक देखते रही है ठीक है तो ये लाश्ट की कॉयल में हमने कि कनेक्सन दे दिया है, इसको कट कर देते हैं, थोड़ा सा, दोस्तो, कोपर और ऐलमूनियं दोनों का कनेक्शन, वाइनिंग, सब कुछ सेम है, ठीक है, तो यहाँ पर हमने कनेक्शन दे दिया है, अब देखि، हमारा एक लास्ट का, स्टार्टिंग का तार है, जो धब देल अब जोड़ेगा इसमें आप फीला तार लगा सकते हैं पीला वायर आप लगा सकते हैं ठीक है एक हमारा common बनगाया है रणिंग और स्टार्टिंग इसमें आप नीला वायर लगा सकते हिं मैं comment पे गांट मार देता हूं जिससे मुझे बाद में दिक्कत ना हो मैं खुद confused हो जाओंगा क्योंकि winding करने के बाद मेरे पास और भी इसी color के तार में लगाने वाला हूँ इसलिए ठीक है जो starting का जो बचता है दोस्तो starting का जो बचता है उस पे एक पीला वायर आप लगा सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पे black लगाने वाला हूँ मैं यहाँ पे एक black तार इस पे लगा दूँगा ठीक है दोस्तों अब इस पे मैं शिलिव यहाँ पे चड़ा देता हूँ तो यह हमारा common तार हो गया रहनी स्टार्टिक से मिलके यह हमारा कैपिस्टर का तार हो गया ठीक है तो इस कैपिस्टर के तार मैंने black लगाया पीला लगा सकते हैं ठीक है color wise और एक आपको और लेना है कैपिस्टर के लिए कैपिस्टर भी दो तार लगते हैं तो एक तो यह दोस्तो, देखिए, कैपिस्टर का एक तार हमने लगा दिया है, आपे बलेक, कैपिस्टर वाले में हम गाट मार देते हैं, ताकि हमें कोई भी दिक्कत ना हो, कोई भी कन्फिज ना हो, ठीक है, अब दूसरा जो कैपिस्टर का तार है, दूसरा कैपिस्टर का तार, प्लस में हाइ स्पीड का तार, जो कि हाइ स्पीड का है, वो दोनों एक ही रहेंगे, जो कि इस कोईल में हमने असी लूप दिये थे, फिर पचास दिये थे, फिर असी दिये थे, इस तरह से थे, जो हमारा पहला लूप है, ये असी के बाद, इसम इसमें हाइ स्पीड का ठीक है तो डाइग्राम वीडियो आप जरूर देखने ना आपको बिल्कुल कंफर्म हो जाएगा तो हम दो तार यहां पर ले लेते हैं कैपिस्टर के लिए लेंगे ब्लैक तार ले लेंगे और यहां पर एक हाइ स्पीड के लिए लेंगे ठीक है इस संवस्टार से हम इसको जोड़ेंगे ठीक है यह एक तार भी अप ले सकते हो बाहर से फिर तूर गंपिस्टर के लेंगे तार को दोस्तों तो यहां पर हम दो तार लगाने वाले हैं एक सप McMट और यहां छाती कर लियते हैं मोटर असनी से आज़रें आपका मर्जी हो तो आप एक भी लगा सकते हैं ठीक है बहार से फिर उसमें कैपिस्टर भी प्लस में जोड़ना होगा हाई स्पीड में तो वो आपकी मर्जी है तो अच्छे से आपको connection यहाँ पे देने होंगे tightly connection आपको देने होंगे और फिर इसमें डबल भी लगाना चाहे तो लगा सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है तो हमारे पास यह दो तार आए है एक में गाठ मार देंगे क्योंकि कैपिस्टर के लिए है एक high speed का यहाँ पे हमारा आ गया है तो दो गाठ वाले black तार हमारे कैपिस्टर के हो गया यह एक जिसमें गाठ नहीं यह high speed हो गया और red जिसमें गाठ है वो common हमारा हो गया तो आप अलग-अलग color आप यूज़ कर सकते हैं कैपिस्टर में आप पिला-पिला ले सकते हैं जेलो ले सकते हैं और आप common वाले में बिलू लगा सकते हैं high speed में कुछ अलग color दे सकते हैं अब हमारे दो तार बचे हैं बहुत ही simple है ठीक है जो कि first loop हमने जोड दिया है जो second loop है second loop जो है उसके हम उसके अंदर हम पाएंगे जो कि हमारी speed medium है वो first loop में हम पाएंगे असी के बाद जो है उसमें high speed और असी के बाद जो पचास आता है पचास ट्रन थे उसके बाद जो loop था उसमें इस वाले loop में हम पाएंगे medium speed तो इस पे हम लाल तार यहां पे जोड रहे हैं ठीक है लाल तार हम यहां पे जोड रहे हैं और बचता है फ़र असी फ़र पचास फ़र असी लास्ट में बचता है जो सबसे उस पे हम एक black तार जोड देंगे ठीक है तो आप अपने मर्जे से जोड सकते हो यह आपका low speed का हो जाता है यह आपका सबसे low speed का तार है चीए दोस्तों अब इसको हम ढख देते हैं ठीक है तो अब ध्यान से देखिए यह low speed हो गया यह medium speed हो गया और यहाँ पर यह वाला हमारा high speed हो गया और दो तार हमारे capacitor के हो गये एक हमारा common हो गया ठीक है अब इस पर हम निकागर से यहाँ पर लगा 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 है दागा लेकर आराम से दागा मानना है कोई जल्दबाजी नहीं कर दी है पुरधान रहे रेनिंग और स्टार्टिंग के बीच में पेपर दे देना है ठीक है पेपर देने से फायदा यह होता है देखिए अगर आप पेपर ना दो तो भी मोटर चलती है ऐसे कोई दिक्कत आती नहीं है बट होता क्या है कि जब मोटर के तार गरम हो जाते है ज़्यादा मोटर हीट हो जाती है तो सोट होने का खतरा रहता है जिससे कागज दूर करता है उस खतरे को ठीक है इसलिए कागज लगाया जाता है क्योंकि अलग-अलग ताप मान पर दोनों וाइंडिंग्स करम होती है रणिंगोर स्टार्टिंग ठीख है तो ज्दा हीट हो जाने पर आपस में अगर पास में हो जाती है तो मोडर आपकी भी नई चलेगी यी चीज ठान देने योग हैं तो अच्छे से धागा मार देना है तो दोस्तो अगर आपको भी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक दीजिए चैनल को सस्क्राइब कीजिए दोस्तों में शेयर कीजिए और इसकी वाइंडिंग वाला पार्ट देखने के लिए वीडियो के डिस दीक्रेप्शन में लिंक है वहां से आप देख सकते हैं वाइंडिंग वाला पार्ट और हमने सारा डेट अब उसमें दिया है ठीक है दोस्तों हमारी वाइंडिंग यहांपर कंप्लीट हो चुकी हैं कानेक्सें हो चुके हैं फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साहते जेहीं जे भारत, जे श्री राम